से से लिए सब्सक्राइब एच जब तक है हमें सीखते ही रहना चाहिए पड़ते ही रहना चाहिए इसी मुहिए पे लेकर क्या है कि आपका टॉपिक है इस विशह पे और यह टॉपिक हमी डॉक्टर सुबरा सान्याल के ही पजिश्ट किया हुआ था और इसको पीन मगवाय को अगर हम कुल कौंप में देख लेते हैं सुबाज़ी तो यह कहता है कि फॉर्स इंग वाट इस इस्ट्रेस समझना है इसको और अ और सब्सक्राइब है जो भी अमेरे पार देख रहे हैं यहां देख रहा हूं दिव्या है जीतन कैलवर्ट इसनी मेरे साथ है और विकास और सुबाज़ देख यह सबसे पड़ी बात है कि कोई भी विक्ति यहां मानने को तैयार ही नहीं होता है कि वह इस्ट्रेस में है सबसे बड़े जल्ली बड़ी कौमन सा है यार किसी को पढ़ाई का प्रिशार है और वो प्रेशर का बढ़ता जाता है जब तक किसी वस्तू को प्रेशर नहीं दोगे तो आगी कति परिया तो प्रेशर देना ही भड़ता है और उसपे आती है तनां इंगलिश में टेंसन कहते हैं और अपिर अपना रहता है यार मुझे अपना टेंसर होने लगा है यहां पर विकास जी है अपने यह अच्छे समझते होंगे कि यह बोलता है विकास जी तुसको ब्लड प्रेशर है लेकिन डिस्ट्रेस नहीं है और बहुत साली नीमारी है बिल्कुल आपके रहे तो किसमा चुला गया है लेकिन वह कभी मानने को तयार नहीं होता कि मैं इस्ट्रेस तो जिद्धी चीरा हूं है उनको लगता है कि इस्ट्रेस तो नॉर्मल है इस्ट्रेस समझ में नहीं है सबके साथ होती है मैं तो चलिए सबसे पहले तो मैं बक्र सुब्रा जी की ओर चले चलता हूं और वहीं से बात करूंगा सबसे पहले कि आप से यहीं समझें आपके अनुबहों से दोनों बातें अपने कई प्रेशर और सबसे इसी को आप मुझे अगर समझा दे हैं हमारे दर्श्कों को बहुत से यंग बैच भी जुड़े हुए हैं तो समझ में आए अंतर क्या वोगता है ड़्टर सुब्रा ज आपने जो भी शुरूरात में बोलिया है होफ आम आडिवल मैं जो है दोनों इंग्लिश और हिंदी में बोलती ही रहोंगी और मैं यह बहुत खुश हूं कि यह स्ट्रेस जो आपने एक प्लाटफॉम बनाया है पाले जी मैं थोड़ा सा स्ट्रेस के अंदर जाने के पहले कि इस प्लैटफॉम ज़ए ढखे कैँ एसा लग बोड़ों के एक प्लाटफॉम जाया दो एसा अप्टिवे होजाए यह चलता रहे हैं में अप के प्लाटफॉम के तरह देखें और सोचे कि हम अगर्ट स्ट्रेस में हैं तो हमारे हमको बचा उंक के लिए हमें संझा हने के लिए शुजाओ देने के लिए पोई तुग है तो मैं यह चाहती हूँ यह मेरी बहुत ही अंदर की इच्छा है और मैं आपसे विंती कर्थी हूँ कि इसको रखेगा यह प्लैट्फॉर्म को आप एक्टिव रखेगा एक्टिव रखेगा एक्टिव रखेगा फॉर वीक्स मना के आपको दिये हैं और हम मैं देख रही हूँ जिन से मैं बात करी हूँ लोग तयार है आने के लिए तयार है अपने बोलने के लिए अन्त में लास्ट फेज होगा उसमें आप लोगों से कहिएगा अपने प्रॉब्रम्स ले आए हम लोग खुले आम डिसकुस करेंगे शुरॉद करें यह अपने कि पहली बात तो यह है कि stress जो चीज ए हम कहते हैं आज मनुवेग्यें stress the stress stress the stress then de-stress and then become stress free stress the stress de-stress become stress but this stress जोरा किया है किस बिमारी का नाम है तो तक क्या है कि अगर आप देखें कि जो इनसान है जब से एक बच्चा पैदा होता है मां के बुद में आता है वह बच्चा हस्ती नहीं बहुत है अगर बच्चा हस्ती आता है तो हम लोग कहते हैं यह अन्नाचरल है यह जो मैंने भी पढ़ी है और मैं आप से शेर करना चाहती है यह कुंठा से आती है कॉन्टा से कहां यह जाता है कि बच्चा क्यों रोता है क्योंकि जब वो ना की दर्मे है वो एक अंधेरी कमरे में है वो निकलता है तो उसको दोसो पावर की रोशन के सामने रखते रखा ज राइची रहा है और मनुग एक दूसरा भी चाहर है उनका यह कहना है अब से बच्चा रोएगा बात सही है क्योंकि यहां से पुंठा शुरू हो थे चाहर है तो लिव और नॉट लिव बच्चा का से आ रही हो और वयदर भी से जाता हो थे क्या से ढ रही है यह जो हो बच्चे के अंडर मलेयों से यह गरा जो है उसके अंदर आगे बच्चा संजाने पा रहा है रोता है या हसता है ए मैं और धीरे-धीरे क्या होता है फिज浜ी नदर जो इज्चा reflects सब्सक्राइब करते हैं, जैसे जैसे बढ़ता है, उसे इच्छाएं बढ़ती है, जैसे बढ़ने लगता है, उसके सोच बदलते हैं, वो अपने बारे में सोचने लगता है, उसके मांगे शुरू हो जाती है, अब आप सोच लिए, छोटा बच्चे स्ट्रेस नहीं बता पा रहा है, और इस स्कूल जा रहा है, एक भारी बैग पीठ में लेकर, मैं चोटी-चोटी एग्जाम्पल देकर तो लोग सब समझें, एक छोटा सा पांच साल का बच्चे को आपने एडवेशन कराया स्कूल में, उसका पीठ जो है, अभी सीड़ दाड़ा, जो कहते हैं, वो अभी सीड़ा नहीं हुआ, तर उसके पीठ के उपर दस केजी का बैग रखा हुआ है, वो चला, बस में बैठा दिया ममी ने, वो च पर भी साल तक रहते थे, पर अडमेशन होताता हि, आज 2 साल, 3 साल में ठमेशन हुआ हो रहा है, बच्चे साल में आडमेशन हो जा रहा है, बारी बच्चे में अगाल प्ले सोच हे है, और बच्चों में मि opening उख जाता है, और तीचे का अपना कोटा है, इतना पर ने पाई सब्सक्राइब है कि अब धेधें एक होता जाहें गार बेच्टещ आखे और unकिटर कि अनल कोई प्यार नहीं घेंसे किसले आछ जैसे बच्चे बड़े होते जाते हैं धीरे-धीरे, जैसे जैसे उनकी मांगे बढ़ती जाते हैं, क्या माँबाप से मांगे पुरी करपा ले हैं? अब वो कहते हैं, जो बोल रहा हूं, वो करो, यहां खाना खाओ, यह पढ़ाई करो, नहीं पढ़ाई कर पाऊगे, तुछ चिला रहे हैं, वो घूम के देखते हैं कि कोई तु हूँ, जो मुझे साहरा दे, यह जो आप प्लाटफॉंम बना रहे हैं, यहां पर आप अच्छा, मैं यहां रुप जाती हूं, मैं रुप जाती हूं, थोड़ा सा रुप कर कहें, मैं डॉक्टर विकास के पास चाहरा हूं कि कि इसी जो आपने आज बाते की, यही बाते, जो बहुत को भी डॉक्टर विकास ने हमें ऑनलाइन प्रेटफॉर्म पे शेयर की, तो मैं इस मंच पे डॉक्टर विकास को लोगा, कि उनका इस बारे में क्या सोजना है, और क्या अब्जर्वेशन रहा है, क्यों उनको ऐसा लगपा रहा है, कि बढ़ रही है, क्या यहां इस्ट्रेस है, तो अभी तक उनका क्या ऑब्जर्वेशन है, खास्तर के गाउंप होग होगा ना, खुर्वाटन हम वेलकाम भ्कराम इस्ट्रेस टेकर शर्वाटर माराणा , और यूख तीन चेहों और क्या माध कक्या दा आतश्ण ग करने का विचार है और आगे जैसा हमारे साथ रहेगा हम इसे आगे करने की कोशिश करेंगे तो मैं वहीं के चलो सब्सक्राइब कहा रहे थी काफी ऐसा हो गया है कि वह एक डिटेश से रहते हैं मैं समझ पाया कि रहते हैं उन्हें जो पैरेंटिंग चाहिए थी जो अटेश्मेंट होना चाहिए था क्योंकि आई तिन साल के बच्चे को स्कूल कर देते हैं तो यह एक चीज़ हो गई है ऐसी कंडिसंस में इस्ट्रस बढ़ रहा है आप पैरेंट भी हैं बच्च पूलिंग भी देखी है आप रूर्ण चेज़िट कर रहे हैं तो मैं एक डॉक्टर केंप होने के नाते और प्रेंट नाते आपसे यह कुछ ना जा रहा हूं कि आपकी फिलिंग क्या है कि अबर कमान समय वे इस्ट्रस बढ़ दे का क्या गाल हो रहा है पॉलिटिव हेल्ट प्रेक्रो और फिजिकल और्गेंस में उर्जा के प्रवा को चिप कर कम्प्लीट एल्थ एनालिसिस किया जाता है वेदापल्स मशिन द्वारा आपकी प्रकति और विक्रति का पता लागा कर सक्त धातू पंच तक्त्वों के संत्वलन की जान द्वारा बीमारियों के कि इन प्लान और साइको निरॉबिक टेक्निक द्वारा आपको संपुन्फ्वक्त प्योर ले जाया जाता है सुब्रा मेडम को मेरा प्रणाम का पे किनो बात मेडम के साथ में नमुष्कार बहुत अच्छे लग़रे आपको देखेंगे स्वाल है मेरे लिए चुकि मेरम को में सुन रहा था तो निश्ची तवर पे दो तीर चीजें है जो इस पे हम सब को दौर फर्माना चाहिए पहला जैसे मेडम ने अभी कहा था कि बायोलाजिकल जो स्थेस हैं जब हम वह करते हैं उसके बाद फिजिकल और मेंटल जो सारे कि उसी चीजें डवलक्मेंट के साथ में आती है एक चीज हुआ है जो जनरेशन में परिवर्तन जैसे चाहे वह सहर में कोई रहा हो या फिर गाउं के परिवेश से सहर में आ गया तो जिस डंग से चीजें बद्ली हैं बद्लाव हुई हैं दरसल उसके कभी भी हमारे एजूकेशन सिस्टम में या हमारे सोशियल सिस्टम में इस चीज को विचार किया ही नहीं है इतरी बड़ी आगा बूल हुई है उसमें एक बर छो करना यह दूब लिए उसको पता नहीं हुता था पढ़ना उसके साथ में नहीं है लेकिन एक लिखनी लेकिन पढ़ाई का जो तरीका है उसको नहीं मालुप जैसे गाओं हो बच्चा है मीडियम वह एक लोकल लिंवेज को ball जानता है इसके बच्चा है इंगली स्कूल में डाल देंगे तो इसके बास सब कुछ ठीक हो जाएगा तो यह एकदम से ऐसी जो आपा धापी की जो सोच डबलब भुई और यह लगवग आज से करीब तीन-चार वांट दिकेट पहले उसके साथ में जो यह इस्ट्रेस का जो चीज लेकिन लोगों को यह रहता था कि यार भगवान जो है न हमको प्रेदा किया हुआ है हमको सारे चीज यहां पर हमारे बश्था कर देगा यह स्ट्रेस को कम करने के लिए एक साइकोलाजिकल बहुत बड़ी चीज होती थी उस समय भी अकाल होते थे उसमें भी मामारी होती थ लेकिन लोगों को इस बाबत कितनी चींता नहीं होगी थी कि मेरे घर में खाने का अनाज नहीं है या फिर मेरे बच्चे क्या कबदलता पहनेंगे क्या होगा इनका यह सारे आज यहां पर हुआ क्या है कि इतना डिस अगनाइस तरीके से चिज़ें हो गई हैं नुक्लियर अब आप खुद इस पर रहते हैं लेकिन वह अपने इस पर नहीं करते हैं नहीं नहीं आई से कोई बात नहीं बीटा तू सब कुछ कर ले तू बढ़िया हो जाएगा हमारा सब कुछ ठीक है यह जो साइलेंट जो चीजें हैं चलती रहती हैं जिनको एक्सक्रेश भी नहीं करणे का उसको स्टेटी करने का πάते हैं कोई हमारे सिस्टम में कुछ है ले यह इसके कारण जो हमारे सारे हमेरे उटक सर बात करते नंडऐ कोईशी नहीं होती तब तक मूब आए दूसरी समस्य खड़ी देती तो यह जो चीज है हम सब पर हावी हो गया है इस्ट्रेस पहले भी था वो इस्ट्रेस बैलेंस पहले जो आदमी बैट के साथ में बहुत सारे चीजिएंगों को ठीक कर लेता था जैसे हम अक्सर ऐसी बाते करते हैं कि सुद्ध हवा और वो सारी जो चीजें उससे हमारा बहुत कुछ ठीक हो जाता था ने चिरली उस समय बाती जब जहां पर आदमी बैट जाता था तो बाकी चीजें भूल जाता था वो उसके लिए आज मनुरंजन के तमाम सारे साधन होते हुए भी वो घर से निक पता नहीं किस से क्या चीज हो जाए वो वहाँ पर जो इस्टेंड वाला है मोटर साइकल से लेके कार वाला वहां से लेके वो जब तक हॉल में पहुंचता है हॉल में भी स्ट्रेस रहता है इतने में मोबाइल में सारे जो चीज़ें आती हैं तो यह जो चीज हैं हम उन सब चीजों को overcome नहीं कर पा रहे हैं हमारा जो lifestyle है वो गया है जो जिसको कि हमारा जो सरीर है हमारी मांसी का वस्ता है उसको एड़ाप्ट नहीं कर रही है लेकिन हम यह माल भी चल रहे नहीं लिए सब कुछ ठीक है हम ओवर करेंगे हम लड़ेंगे और तमाम सारे जो एक चीज बुलना चाहूंगा हो सकता है इसमें ये मेरा अपना अभिमत है कुछ लोग इसमें करेंगे कि अक्सर तमाम ऐसी चीज़ें उपलब्द हैं चाहे वो योग के माध्धम से और भी सारी रिजुपेशन के माध्धम से वो हमें बताने कोशिश तो करती हैं कि हम सब्सक्राइब करने की कुछ कुछ जगह में लेकिन नहीं है और इसी लिए यह जो चीज़ें हैं वहार में आज की तारिफ में होना यह चाहिए इसके दूसरे सलुसान वाले आपक्स में आ रहा हूं कि बहुत स्ट्रांगली एजूकेशन सिस्टम से अब बहुत जरूरी हो हम जहां पर काम करते हैं चाहले हमें त्रेस धेलने की शितिक में आज मैं एक सार पहले मेरा स्ट्रेस ड्लेबल कितना था आज कितना है मेरे environment आसपास जहां मैं काम करना हूँ, क्या वो पहले से बहतर हुआ है, वैसी है, उससे दागा गुरा हो गए, इन सब का जब तक assessment नहीं कर पाएंगे या नहीं होगा, ये stress का level बढ़ता रहेगा, लोग की impressence होते रहेंगे, और ये सारे जो सरीर की जो तमाम सारी ब्यादिय जाना होगा, हमें समझना होगा, कि हम इस आप अधापी के life में किधर भाग रहे हैं, और जब तक stress level को सारी जो चीज़ें नहीं होगी, इनको define करने का सबसे बेस तरीका, आपका खुद का तरीका हो सकता है, education system हो सकता है, बहुत इस प्रांगिन को सिखाया जाना चाहिए, ह आपकी stress level को कम करेंगे, cool down करेंगे, cool रही है, आप सब कुछ ठीक हुजाएगा, सारा चीज़, थोड़े देर आप वहाँ पर बैठें, चाय पीने के साथ मुन होगी, तो तुरहां को बातें उहीं सुग हो जाती है, और यार क्या हाल चालने के से बहुत तनाव में हो भाई एक कपचाय के साथ में, रिलेक्स होने की बात हो जाती है, और फिर जब चाय कटल होती है, तो फिर वही तनाव वापस आ जाता है, उसलिए तो मैं अक्सर बोल बैठावन अकसर जो आपने काने कि आपाद हापी की जिंदगी है, तो उसमें कभी एक खोड़ी सी लाइने मैं से दूरियां, यह है हमारी प्रेजल सिनेरियो कि हम आपाद हापी की जिंदगी में अपनों से जिसकरा से दूरी बना रहे हैं, उससे केवल चेहरे पे तनाव तनाव और तनाव ही नजाराता है, तो विकास अगर आपको मेरी आवाज आ रही है, तो विकास आएंगे सामने, तो विकास साहूं जी, तो विकास अभी भी लाइन पे नहीं आ रहे हैं, मेरे साथ में एक और हैं, मैं बक्टर सुग्रा, आपके पास तोचेहंगा, मैं उसके कहले, एक तोफाल वरकर्मी है, मोनिका बागनेचा जी, जोड़ी हुल है, मोनिका जी, आप अपना अगर अन्म्यूट करें, हम आपके कुछ बात करें, जी सर, आज की इंट्रेक्टरी प्रोग्राम लिया है, हम आपसे यह समझना जा रहा है, क्योंकि आप काफी कुछ बंचों के साथ में अटेच रहती है, और जिस तरह से टॉपिक चालू हुआ, और डप्टर सुग्रा सा और आगे पर गए। से बेस्ट होना चाहिए, और यही एक रीजन है, हर बच्चे की हमने उसकी तह तक ही नहीं पहुचे कि उसमें क्या क्वालिटी है, पर हमें हमारा बच्चा हमेशा क्लास में फस्ट चाहिए, और ऐसा सिर्फ एक मा नहीं सोच रही है, हर मा यहीं सोच रही है, तो कहीं न कही बच्चों पे हम अपना प्रेशर डाल रहे हैं और यही एक रीजन है कि एक बच्चा खुल के जीवन जी ही नहीं पाता घर के अंदर उसको मा की डाट पड़ रही है स्कूल में जा रहा है तो कहीं अगर एक दो माक्स कम हो रहे हैं कि मेरे माक्स कम क्यों आ रहे हैं तो एक नाच्रल लाइफ जीना तो कहीं न कहीं भूल ही गए हैं बच्चे उपर से और एक बड़ी सौगात है हमारा यह मोबाइल जो इतनी सारी इंफॉर्मेशन का ख़जाना है और वहाँ पर आज कल यह देखने में आता है कि आज उसका बच्चा इसमें फर्स्ट आ रहा है म्यूजिक कॉम्पेटीशन में फर्स्ट आ रहा है कहीं हमें लग गया कि अरियार हमने अपने बच्चे को म्यूजिक में दो डाला ही नहीं है इंटर्ड्यूस ही नहीं कराया हमने फट से उसको ले जाया और एक music school में डाल के आगे भलाई हमारे बच्चे में सबसे जादा अगर उसकी energy है खेलने में है उससे हमको मतलब नहीं है हमारे पडोसी का बच्चा अगर first आ गया है हमारे बच्चे को भी music आना चाहिए तो किल मिला के मुझे यह लगता है कि हमेशा एक competition ही बच्चों के अंदर stress पैदा कर रहा है मैं बहुत एक बहुत personal बात को share करना चाहती हूँ मेरी ही कजन का बच्चा जो 12th class में JEE के लिए prepare हो रहा था और जहां तक उनकी मा ने बोला कि हम लोग ने कभी pressure नहीं दिया उस बच्चे को पढ़ाई के लिए intelligent था पर जिस दिन उसका next day paper है और सुबह 8 बजे you won't believe कि वो दूद पीते पीते छत की मुडेर पर पढ़ाई कर रहा था fresh air में और वहां से उसने चलांग लगा दी नीचे अब आप बताईए कि हम एक तरफ तो हम बोल रही कि हमने कहीं pressure ही नहीं दिया अपने बच्चे को पर हमने उस बच्चे के मानसिक स्थिति को भी तो नहीं समझाना कि वो कितना mental stress में है हमने उसका back support भी तो नहीं किया हमें तो बस यह ख्याल रहा कि हमारा बच्चा जीवन भर first आया है तो अभी भी हमें यह लगता है कि यह इस competition में first ही आएगा पर उस बच्चे की क्या preparation है और क्या उसका अंदर में चल रहा है इस सब पे विचार करना मुझे लगता है कि अगर कहीं stress की बात हम करते हैं तो माता पिता की बहुत बड़ी एहम भूमिका है कि अपने बच्चे को जो जो day to day life है उसमें कैसे adjust करना है जमीनी इस तर से कैसे जीना start करना है और competition हमें healthy बनाने के लिए है ना कि हमारे अंदर हीन भागना पैदा करने के लिए है इस बात पे जरूर ध्यान देना होगा तो कहीं न कहीं थोड़ा stress से हम अपने बच्चों को न क्यार कर डाली है खास करके बच्चों के अंदर में जो बढ़ना पार रहा है कि मैं बच्चों में प्रेशर क्रेट कर रहे हैं या तो आपके पास में मैसेज का बॉक्स है चैट का आप उसके भी अपने सब्सक्री करते हैं मैं आप लोगो पर्ट गुला लूँगा तब तक मैं चलूँगा वापस डॉक्टर सुब्रा शान्याल जी के पास में अभी डॉक्टर गंजे शेयर करें और हमारी वोणी का मगरेचा जीने पाके रहे हैं तो बात यह है कि बच्चों के अंदर में यहांने पैरेंट्स तुद कमझ में नहीं आ रहा है कि हम अपने बच्चे की परवरिश्ट ऐसे करें आज वर्दवान कमें में लोगों ने के अंदर में कॉंपिशन की भावना ब काया इसकी वज़ा से बच्चा अगर कुछ एका मास कम होता है कि वह गिल्ड करता है और जैसा कि वोनिदा यह रेका हां और इस गिल्ड करते करते उतको कहीं न कहीं इस्ट्रस आना चालू हो जाता है पर पैरेंट्स कोई समझ में नहीं आता है कि यह बच्चे को इस्ट्रस आ रहा है और बच्चे कोई क्रेशन किया ही रही कि बेटा तुम्हें पढ़ना है वह रिंकू से करको नंबर आप ज्यादा लाना है तिरे को क्लास में नंबर वन र पर पहले बात करूंगा पांडी जी मैं सुन रही हूं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि जन्रेट हो रहा है इसक्शन में बैट के यह सोच रही थी पांडी जी जैसे वेटरेंट पॉसन कि हम लोग जो है तरक्की के रास्ते पे हैं बहुत खुश होते हैं हम लोग पा क्षिए ज कूछ लेट क्या खुँ या बच्चे बिठास देखें कि जब हुम लोग जॉइन चाहीं नहीं होता है बचे में बड़े भी होते ते किन्त बच्चा नुण किसी क किसी का दिगा पाता था माप अगर डाट रहे हैं माप अगर काम पी रिकल निकल रहें दादा दादी नाना नानी आकर काड़ ले रहे आज कोई नहीं है तो मादम वbn पताई कि पैरेंठ केहने हम पढ़ियर्या हम आप मुशे बहुंनcribe रही लैंग्वज से भी पह दें तो पोई बच्चा सुसाइडिल टेंदेंसी अचानक नहीं आती है। सुसाइड इस आलवेज नॉट अन्ड़ स्वार्ट। गेंडरली इस प्लैंड। प्लैंड कॉन करते हैं। इंट्रोवर्ट बच्चे करते हैं। इंट्रोवर्ट बच्चे जो है करते हैं। यह माबाप को ठ्याल नहीं आता है। हम तरक्के की तरफ देख रहे हैं। देखे ऐसा है कि यह जो तनाव है। मैं सुन रही हूं, मैं बोल रही हूं कि मैंने क्यों बच्पन से शुरू किया। सबी लोग चाहते हैं। बच्चा हुआ बहुत खुशी हुई। फेस्टिबल मनाया गया, खुशयाली मनाया गई। वही बच्चा जब धिरे-धिरे बड़ा होता है तनाव में क्यों आजाता है। इसलिए, दो चीजें psychology में बहुत बड़ी चीजें, expectation and result. सुबे से इन्सान बोलता है, एरे भाई, बहुत प्रॉबलम है इसलिए अजिए तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है। राइट आउँ आउप्रॉब्लम्स. पांडी जी को कल सुभे हमें को करना था क्यों नहीं किया आप करेंगे मैडम को लगा था और हम कौन करें अब इसक्टेशन और रिज़र्ट अगर इन पॉंचम में नहीं आता है तो वह प्रॉब्लम हो जाता है अब वही घर में जहां बच्चा बड़ा होने लग रहा है जब दिखे ह Chemistry हम दो कहते हैं बच्चे आज कल मुभाइल में जाते हैं चैत में जाते हैं मेरे पास कंस विः आते में कहा कि बच्चा जह जब आपके गोंर बेठा तो आपने का अब से मांगा उसके मुगा हिसके हमके मुभाई आप नहीं आप में दिय है उसके हां अब जर आप In the parents who have given birth to the child, environment should be so warm. इतना खुश्याली हो, इतना हासी हुची हो. यह नहीं कि अधनी बहार से आता है, और मुह भारी करके करे, एक पचाय लाओ, बीपी से बहाला, बीपी नहीं नहीं चाय दे सकती. लड़का देख रहा है. We have to understand, कि एक छोटा बच्चा, चाहे वो एक साल का हो, वो गधा नहीं है. वो आप लोग को देख रहा है. और वो सोच रहा है कि क्या हो रहा है. तो बीपी स्टाइड आइसे ग्रोस परसनालिटी डाइनमिक्स बनते जाते हैं. उसकी सबसे एहन चीज़े हैं. जो आप वेद विदान्थ में दिया गया है, हम लोग के धार्मिक किताबों में और आज भी हम बोलते हैं, वो एम आइ, मैं कौन हूँ, और मैं कौन हूँ, ये बच्चा तीन-चार साल से बनाना शुरू कर देता हैं अपने अंगर. जब वो देखता हैं, माबाप दो में मिलके बैठे हैं, बच्चे को बीच में बैठा के प्यार कर रहे हैं, तो कहता हैं, ये मेरे माबाप हैं. जब माबाप लड़ रहे हैं एक दूसरे, तो वो कहते हैं, मैं कहां जाओ। गड़ सिर्टेटेब, और ये खुआ है को पहले हैं, की बनाना शुक्तित उस प्रसुनी को पहले हैं. एक नॉर्मल परस्नालिटी, वेर इस परस्नालिटी गेटिंग डिप्लेक्टिव, वो मैं इसको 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 डिस्टोट हो रहा है, वो कहता है, मैं किसी का नहीं हूँ, कोई मुझे नहीं चाहता है, मैं आपको एक इंसिंट बोता रही हूँ, थोड़ा सा ताइम दीजे सबरे, मैं बहुत सारी पॉर्टल में इक लड़का, यह हर्याना का केस है, आन ऑटिंग यू और रोड़के ने जो है, म्युजिक सिखने गया, परहाई में इसके शॉप नहीं था, ब्लास 12 का पड़ाई हो रहा था, यह यह म्यूजिक करता था, इसके छोटे-भऐ भाई भ तू नालायक है इसको दे, तू नालायक है इसको दे, यह नहीं कि माबाप इलिठीड है, मैं कहती है, इससे बाज़ा अच्छा है, पांडी जी, माबाप अनपर्द हो, इतलीस वो ध्यान से देखे, तो बच्चा जो भी करके ला रहा है, पढ़ी लिके माबाप परिशान कर र हैं, आफर ओल, वो भी तो टेंशन दे का रहे हैं इसकोल में, उनको कोटा पुल करना है, वो टीचर्स जो है, कंप्लेंट करने लगे पैरिंटीचर कांसलिंग में, पैरेंट्स ने बच्चे को डाटना शिरू किया, तो विक्टम कौन बन गया, बच्चा, और क्या बच्चे को बच्चे को उस पैरेंट्स के पार देजी, पर तहां जाएंगे हमारे यहां, फॉस्टर हुम में जाएंगे, उसका दुपरा फ्यूचर गया, यह जो हूम आई है, आज जो आप ख़ए हैं, पांजी जी हूम आई लेके बिच्छे आपका व्यूद्ग है, इस बच्चे को समझे, इसके प्रती एक्सपेक्टेशन मत बढ़ाईगे, इसके प्रती एक्सपेक्टेशन मत बढ़ाईगे, हर बच्चा इन्टेलिजिन्ट नहीं होता है, कोई बच्चा slow मी इंटेलिजिन्स होता है, कोई बच्चा highly intelligent होता है, accordingly उससे बात करें, accordingly उसको समझें, और दूसरी बात यह है, कि एक concept हैं उसमें, चलtez ए, continue, यहारे, continue, please continue जैसे मैंने एक्सपेक्टेशन रिदा एक कॉंसेट एपांडी जी और ये इसको लेकर हम आगे भी बढ़ेंगे जब आपर प्रीट्मेंट मेशर्स करेंगे हमें लगता है अनियर जी भी इसको करेंगे एक्सेप्ट करेंगे जिस तरह से हम लोग कहते हैं कि सेल्फ कॉंसेट हुए मैं कि हुआ मैं के साथ एक चीज़ और अटेस्टेशन इसका एक्स्प्रेशन कहां है वो कहां पी बोलेगा कि पापा हमारी भी अभिकार है सुनो यू विल गो और सिंग आइम ओके यॉर नौट अट एक्स्प्रेस हो जाता है केंशन में चला जाता है इस्ट्रेस में चला जाता है आपने शुरू करता है देरी जब यह बच्चा बढ़ता है तब जब खुच शादी करके पैरेंस बनता है तो वह आइम ओके यॉर नौट ओके वह अपने बच्चे कर दोबी डालता है फ्रांस्वरेंस अव लर्निंग होजान करता है वे सबता है Gast सब्चे का रखोजब आ झीजब करते हैं यह को हम यह सही कंअ है तुम यह सहीं है मšíeur नौट ओके चाहे आफन वे नौट फॉर में हो जाहे पैरेंस बच्चे पै नौ Te Germans ग or not कर ряд जाहे थान फॉर अड़ कि यह नौट is to, you know, we will always say and we believe everyone, stress is needed in life. विना stress, stress एक एक इंजिन कि तरह जो ट्रेन को खीच के ले ले लाती है. और अगर stress जो है पॉजिज जो है पॉजिज जो है पॉजिज जो है ट्रेन अपने देस्टिनेशन में पॉंचे का. जिस समय stress तरह जो है पॉजिच के लिए बच्पन से गर बच्चा सीक कर जाए तरह ज़रुरी है की हो एमाई के साथ गया एटैस करें आपके आपके अपके और यह और दी अच्पन से बच्चा सीकतर जाए तो बड़े होके, जब वो शादी होगा, मेरे बाब, माबाप ने मुझे यह सिखाया, तुम लोग भी सीखो, अक्सर मैने सुना है, आदमी को कहते हैं, माडम, मेरे बच्छे मेरे बाप बात नहीं सुनते हैं, मेरे माबाप तो मुझे कान पोगा के मारते थे, अरे वो टाइम चला गया, मारते थे, आप चुपचा मार खायें, पर आपर सब कॉंशिस माइंद कह रहा है, हम भी मारे, जो मारोगे, क्यो मारोगे, जो मारोगे, जो दिस इस वो अगरे बात करेंगे, यह प्रोग्राम में आप बता दू जितने भी ओरें हैं, अगर आपको हमारा टॉपि पसंदा रहा है तो आगे भी आप हम पे जुड़े रहेंगे और अपने कोस्चन के साथ में जुड़े रहेंगे आप मुझे मेरे नंबर के वाड़सेट में सकते रहें यह प्रोग्राम हर मंगलवार और गुरुवार साथ बज़े से आठ बज़े तक आता रहेगा जहांपर करेंगे और भी बहुत भी हस्तिया हमारे पाद इस प्रोग्राम में अपना अंदोर शेयर करने को आएंगी तो एक बाद बड़र सोग्राशानियाल जी ने कही है तो बड़ा अच्छा के बाद में कुछ ऑडियंस से भी चर्चा करूं का क्या कहते हैं और उनकी बाद से मु लेकिन कितना इस्ट्रेस और कितना तेना चाहिए वह भी जरूरी है अगर ज्यादा डेल दी जाए तो लीचे गिर जाती है और ज्यादा कि दिया जाए तो पतन के बाद भी उसका बुरा हाल होता है मैं आडियंस में से चाहूँगा कोई आडियंस के हैं जो शेयर करना चाहरेंगे इस बादों को फिर मैं आगे करूं अपने स्पीकर के बाद एडिवड़ी वांट शेयर रिटिंग कोपन अडिश्वाजी यह सबाद सब्सक्राइंगे आपकी आवाज को मिलो रहे हैं आज आ रही है अभी आ रहे हो यहां हम लोग को हमारे जो पिलता है जब जाता है वहां पें मिलता है और हमारे जो अब हमें बड़े लोग जब होते हैं जहां हमारे हमें जहां खुती मिलती है प्लेजर मिलता है हम वहां बहुत खुती खुती काम करते हैं जब जैसे बताया कि जब हम मैं क्लास्टिक्स में गया तो एक सब्जेक्ट निव एक निव एडिशन हुआ इंग्लीज जब इंग्लीज को मैं देखा तो उसके बारे में नहीं जानता मुझे पेंद मजर आता था इंग्लीज तो हम प्लेजर के लिए इस उनिया में आया है और हमें जब प्लेजर नहीं मिलता तो हमें इस्टेस क्रिएट होता है तो हमारे पैरेंट को फपढ़ना होगा जो बच्चों में कैसे पढ़ाई में प्लेजर ढूड़े हम जब बच्चे पहते तो उसको जब एप्रिशेशन देते उनको प्लेजर मिलता है आपको फ्लेजर हर चीज में देखना पड़ेगा मैं नौकरी करता हूं उसके पैसा मिलता है अगर मुझे पैसा नहीं मिले तो पैंद नजर आएगा तो हर आदमी प्लेजर के लिए इस दुनिया में आये हुए तो हमें अपने माइन सेट को करना पड़ेगा इसके लिए हमारे अदि करने से आगे रास्ते में दिखाना पड़ेगा आज मैं और आप लीजर के outlines तो बहुत इंपोर्टिंट है हमारे जो होता है बुछते कि हमारे दिमार में नहीं मिलता है नहीं मिलता है तो हमारे मांड में प्रेशर बनता है मिलता है हम किसी कीज़ को नहीं जानते और खोई हमें पेंट नजे रहा कि दो सबस्जो सबस्क्री जाएर करें ड करते हैं सबस्कें हमारा नहींरा नहीं हिस नहीं क्रिएट हो ि इसमें और बहुत इंसक्ति अगे बहुत इंपॉर्टेंट है अगर ये गरेंग और फेन शिश्टम जो outcome analysis होते हैं तो उसको बहुत important है, इसलिए हम आनन्द में कोते हैं, हम आनन्द के लिए इस दुनिया में, हम pleasure हैं, अगर जब आनन्द नहीं मिलता, तो हम stress में चले जाते हैं, और हम pressure में चले जाते हैं, तो हमें सिखना होगा, जानना होगा, यह gain और pain क्या होता है, तब को change करने के लिए हमारे सारे parents को educate होना पड़ेगा, certified parents होना पड़ेगा, उसके बिना कोई संब्धा नहीं लगता है, विल्कुल सुभाज जी, आपकी बात मिल्कुष नहीं कि हम इस दुनिया में pleasure के लिए आये हैं, लेकिं, pleasure कहां से आता है, आज लोगों की परिभाशा हो प्लेजर पैसा है, अगर पैसा है, तो सब सुभाएं होंगी, लिकिन प्लेजर और इस से बाहर तो आना पड़ेगा, प्लेजर का definition को समझना खड़ेगा, यहीं पर तो माइंट कन्फ्यूज है, माइंट के लिए, एक लाइन और बोलना जाता हूं, प्लेजर होता है, जब पढ़ने के लिए बच्चे को, तो बोले बटा दो गंटा परो फिर दो गंटा गेम खिलेगे, तो बड़ा खुसी-खुसी बच्चे पढ़ते है, मैं आगे चलूँगा, आपके बाद पे डॉक्टर गंभीर सिंग कुछ बोलना चाह रहे, इशारा कर रहे हैं मुझे, मैं आपके लिए लेकर आ रहे है लाइफ केमपस पर, हमसे ऑनलाइन, आफलाइन जुडने के लिए स्क्रीन पर आ रहे हैं नंबर पे संपर करें या लॉग इन करें www.lifecampus.com आप Life Campus के Facebook, Instagram और YouTube चैनल पर भी हमें फालो कर सकते हैं Actually, बाते हैं ठीक हैं, बाते हैं तो बाते हैं बातों का क्या हमारे अभी जो भी का सिस्टम है, मैं अपने पहले का जो हाफ था मेरा स्पीच का उसमे भी बोला था अभी मारे जो सर बोल रहे थे, उनको कहना थे कि हम पेरेंट्स को सीखना पड़ेगा, उस सीखें कैसे हैं, अगर आप धान दें कि हम सब पिक्चर देखते हैं, फेमस जो पिक्चर होती हैं सारे, एक पिक्चर आई थी, तारे जमीन पर उसके बात एक और पिक्चर आई, त सारे जमीन पर मैं समझता हूँ, तमाम सारे लोगों ने उन, मतलब जो अभी उस समय पिक्चर आई थी, अब वो माबाप बने होए थे, उन समने देखा हुआ उसको, पर उसका कोई भी पिक्चर रहा जबकि उसमें बहुत सारे डिसलक्षिया के बारे में उस बच्चे का औ हमारा जो सिस्टम है, उसमें एकोनामी बहुत अहम रोल अदा करती है, जैसे अगर मैं कहता हूँ कि मेरा जो बच्चा है, वो उसको प्लेजर मिले, तो प्लेजर कैसे, मतलब वो उसके लिए मुझे, मैं इस्ट्रेस दे होंगा, मैंने सारी चीज़ें जा किया, जुबरा मै समझ रहा होता है, क्या मैं अपने घर में वो इन्वार्मेंट डबलब करता हूँ क्या, कि बाहर मैं जो भी चीज़ें करके आया हूँ, उसको जैसी बाहर दर्वाजे में मैं घुशता हूँ, उसको छोड़ के बढ़िया, स्माइली फेस के साथ मैं अंदर जाता हूँ, बि अवर्ना सुरू होता है, हम जिस ससाइटी में, जिस इन्वार्मेंट में, जिस अगागा फेमली का सरकमिस्टांस से में, आज के तारिख में घर गए हैं, वहाँ पर प्लेजर लाने के लिए यह बढ़ियाश की बात करते हैं, वहाँ पर भी स्पेस से सुरवात होता है, अ स्ट्रांगली कहां से सीखे रिखमेंट होना चाहिए इसके लिए बलकि सुप्रा मैडम बैटी हुई है मैं तो बोलना चाहूंगा कि इसके लिए कानन बनना चाहिए कि अगर जब तक कोई पैरेंट्स यह सारे चीज नहीं करता है उसको बच्छा बैदा करने को यदिकार नही है तो फिर वह सेम चीज होना है बच्छे की सांथ में हो जाएजा जैसे मैडम जब शुरुआत की बच्छे को लेकि तो यह जो चीज है यह हमको आज इस प्रेट्वां के माध्यम से यह करना होगा यह मैसेज देने का प्रयास करना होगा कि वह कौन सा लेबल है युस का लेबल मतलब कालेज गोई जो बच्चे हैं उनके उसुस में कोर्स में सामिल हो कि जब आप साधी करें और मैराइटल लगा उसुस में जाएं तो यह सारे की कैसे मतलब आपको करना है क्या उन स्कूल में यह कॉर्स कंपलसरी नहीं होना चाहिए कि बच्चे को क्या चीज कि लाइकिंग और उसके हिसाप से मतलब वहाँ पर एजुकेशन दे क्या उन घर में यह जरूरी नहीं है कि यह बताया जाना चाहिए कि आपका जो बच्चा है उसकी लाइगिंग इसलाइकिंग यह है उसकी साथ सब्सक्राइब आप बेजे हमारे एजुकेशन सिस्टर में प्राइबेट शूल और यह अंधी दोड है हम जाता लोग अभी यह सोचते हैं कि मेरा बच्चा साइंस में जाना चाहिए साइंस में मैथमेटिक्स मतलब हो यह सारी जो सीज़ें होना चाहिए बाइव में होना जी तो डाक्टर बने ही बने वह चाहिए अगर वह इसे पर तो यह जो चीज है हम प्लेजर कैसे जैसे सर ने अभी बताया कि वह चीज कैसे आए हमारे सुसाइटी में तो एक कदम आप आगे बढ़ो कि वहां पर इस प्रेस रखा हुआ है प्लेजर तो हम भूली गए हैं उसी की तो आज यहां पर बात हो रही है कि वही हमें कुसी कैसे मैसूस हो मुझे अपने दोस्त के पास जाना है तो दस पार सोचना पड़ता है कि मैं पूछू पता नहीं उसको टाइम है की नहीं घर में और टाइम देगा की नहीं घर में क्या बाताबरान होगा मैं अपने दोस्ते में पहले ऐसा होता था कि जैसे मैंने कहा न कि किसी के पास जाने के लिए रिष्टेदार के पास में पूछने जूरत नहीं होता है तो यह जो चीज है वो खतम हो गई इसके बहुत ऊपर आ गए है हम लोग इस प्रेस तो आते ही घर में यहीं और जाना था त्यार होगे बैटे हो इसको इसको नकारत नहीं जा सकता कुछ भी बोलिया यही कहानी है तो हम जब हम जब तक इन सब चीज़ों का एससमेंट नहीं करेंगे कोई ऐसी टूल डवलप नहीं करेंगे जहां पर यह सारी स्ट्रिक्ली सारे मोनिटर ना हो त सब्सक्राइब आपने काम में जिज़ी है और बच्चे को हम क्या चिखाएं जो कि जब घर पे कोई पैरेंट्स आता है मम्मी पापा आते हैं तो वह अपना चेरा ही सब्सक्राइब करके अंदर गुशते हैं क्योंकि उन्टे काम में ही इतना इस्ट्रस है मगर सब्सक्राइब देखने के लिए क्रिकेट पे जाता हूं लेकिन वहां पर मेरा पसंता खिलाडी पहली वाल पे आउट बोजाता है और मुझे इस्ट्रस आ जाता है और मैं वहां क्रुश्या तुरना चालूगा देता हूं तहाँ गया तो प्लेजर के लिए था लेकिन वह इस्ट्रस लेकर के घर पे आथा हूं इस्ट्रस पे चलता हूं कि पूरे चर्चा पे होगी आज समय इजाजत की ओर है मैं और भी आडियोंस की और से बाप रखने वाना चाहूंगा कि पाप रखे इसके पहले में आपको बता दो कि आने वाले प्रोग्राम में हमारे बीच में दित नुएडा से डॉक्टर आधा सिंग उड़े की ये रिट सब्सक्राइब करने के लिए आज हमने रखा कि इस्ट्रस का नेचर क्या है इस्ट्रस हमारे इस्ट्रस के कंपोनेंट्स क्या क्या है इस्ट्रस हमारे एंवारिमेंट इवन फैमली को कैसे प्रभावित कर रहा है इन तमाम विश्व के बात करेंगे आगे चल करके और उसके बाद हम सलूशन की और भी चलेंगे कि इस्ट्रस को कम नहीं कर सकते इस्ट्रस तो आएगा कि बाहरी वाता वरण से है जैसे कि डॉक्टर सुबरा जी ने कहा था कि हमें अपने अंदर की और समझना होगा अंदर को जानना होगा शुबाज जी कुछ उसी और इसारा कर रहे हैं तो आने वाले समय में हम कंप्ली इस्ट्रस नहीं है तो हमारे पास जुड़े रहेंगे कोई है और भी जो हमसे चाहिए बात में डॉक्टर शुबरा शान्याल चाहते हैं अगर आप में से जीतन के वर्ट कि अगर अपनी बाते रखना चाहते किसी के पास कोई प्रस्ट नहीं तो आप या इस मंज में शेयर कर सकते हैं कि इसे क्या वाज आरी है कि अलो और अपनी कुछ बोलना चाहा रहे हैं आप जैहिन सर नमस्ते सर नमस्ते जैभी दोलो सौरभ दी सर जैसा कि अभी मैं विगत दिन पहले न्यूज चलाया था जैसा कि यहां पत्रकार हैं सूरजपूर से जी सूरजपूर और कोरिया जीला सर आप इक पैचाना में आपको तर तो एक मसला था सर कि जैसे यहां के अधिकारी लों अभी सर आदा दर्जन से उपर यहां गाए की मिर्टी हो चुकी है और आज सुत्रो समिली जानकारी भी कि जैसी भी से माटी जो मटी होता है उनको दो गजमीन के जगा सरो गाए माताओं को उस मिर्टी और कचड़े के धेर में दफन कर दिया गया सर और विगत नहीं पर भी तो महीना मावर पहले से हम लोग इस न्यूज को चला रहे हैं और एसी सेल परवंदक और एसी सेल का जो ठेगा करमचारी है चाहूंगा राजितिक बाते लिए आप रिसकी बाते हैं तो आपन दोप्रे पोरम में करेंगे आप पोजे संपर कर लीजिए को मैं आपके बाते चुनूंगा या विश्य अगर हम ले लेगे तर्चार रहेगा वाजितिक मसलें के लिए फिर में दुप्रापोरम आपके तर्व बढ़ते होगा ठीक है जी सर्वागा आपसे या आपने यापको मैं ज्यादा तमय नहीं दे पारा इसके अलावा कोई और बाते रकर जाएंगे इधर बात मरिका जी कुछ आप शेयर करें कि मैं आपके तुप्रा ने बहुत ही अच्छी बात शुब्रा मैडम ने भी बताई है और सर ने भी बताई है यह बहुत पॉजिटिव समाधान है कि स्ट्रेस तो होगा ही जीवन में अब यह हमारे उपर है कि हम उस स्ट्रेस को किस लेवल तक ले जाएं कि वो स्ट्रेस अपने डिस्टिनेशन पर पहुच आए या कोई डिजास्टर क्रियेट करें तो मझे लगता है कि यह डिसकुशन बहुत ही अच्छा होने वाला है आगे के समय में जब हम इसके समाधान पर पहुचेंगे अभी तो यह बात बहुत अच्छी समझ में आ गई है as a parent भी मुझे कि बच्चों के साथ में हमें इस तरी के से stress को introduce करना है कि वो आपको positivity की ओर ले जाए और आपके destination को पाने में आपकी मदद करें और सर ने भी बहुत अच्छे से कहा कि काम तो parents को करना पड़ेगा क्योंकि naturally हमारे ही guidance में बच्चे बड़े होंगे तो जब हम खुश होंगे तो जो चीज हमारे पास होगी वही हम अपने बच्चों को बाट पाएंगे और वही बच्चे भी आत्मसाथ करेंगे तो एक smiling face घर के अंदर जब enter होगा तो naturally पूरा positivity के साथ में हमारे घर का माहुल होगा तो ये भी बहुत अच्छी बात आज सीखी है हमने और expectations always creates problems युगरा मैडम ने ये dialogue भी दिया है तो उस पे भी मुझे लगता है कि सच में expectations हमारे ही बढ़ गए हैं ज्यादा अगर मैं बच्चों की बात करूं तो और सिर्फ एक ही parent नहीं हर parent के अंदर म हो जाए इंजीनियर तो थोड़े कम आजकल सोचते हैं लोग वाकी हाँ एक अच्छा प्लेयर बहुत अच्छा हो जाए तो भी ओके है तो यह अच्छा है कि विधाय बहुत सारी हो रही है पर कहीं ना कहीं हमें अपने बच्चे की स्कूल के बैग में बात्रा बस्ता साथ पांस किलों का लगता है लेकिए उसमें पैरेंस की जो अपेक्छाएं हैं उसे प्रूंटल में तब्दील कर देती हैं इसलिए बच्चे के कंधे तूट रहे हैं और आने वाले समय में वह बच्चों के इस्टिस के रूप में परलि प्लीज पहले ले लिजे अगर समय मिले तो मेरे को समय बिल्कुल बिल्कुल आराइए क्या ग्लेक्टी एंट्टी वन आपका नंपर देनी मालं पिदाई को प्लीज अब यह कुश्चन यह था कि हमें तो पेंज नहीं पड़ेगा लेकिन चीज है हमारे अज्टर अनिरतर एक आउटकम मार्श्टी हमको सिखाते है जिसमें पेंट तो रहता है लेकिन से बड़ा गरा प्लेजर होगा तो बड़ा-बड़ा पेंज धेला जा सकता है जाते एक इस आफिसर जब बनता है जब इस्टुएंट अपने लाइफ में पढ़ाई करता तो बहुत सब्सक्राइब होता है लेकिन उनके सामने फीटर में बहुत बड़ा प्रिक्चर होता है आईजर बनने का उनके फायदे होते हैं वो अपने फायदे गिनाते है एक से सो तक फाय से लिखते हैं कि मुझे ये लाइफ मिल जाएगा तो क्या-क्या फायदे हो सकते हैं तो उनको छोटा-छोटा जो पें होता है इस सब्सक्राइब करने का वो उसको दिखाई नहीं देता है लेकिन हमें प्लेजर देखना है एक आईए साफिसर बना है तो बहुत बड़ा प् सब्सक्राइब को हम कर सकते हैं तो यह सुवाज जी आपकी बाते इस सेशन के अगले टॉपिक में आएंगी तो लोग को समझते आएगा फिलाल अभी यह जो सेशन है यह आपका पीफरेंच रंटा कापिक होगा जो मैं प्रोग्राम कर पा रहा हूँ फिलाल तो अभी यह स लेकिन कोई यह नहीं मानता कि उसे इस इस विबाई हो जाती है लेकिन इस तो समझ नहीं पा रहा इसी पर हम बात करेंगे गुरुवार के देग लोगी सेशन की और मैं चलूंगा वापस कमराइज करने के लिए डॉक्र शुब्रा सान्याल जी के पास ने तियाज की बातों को ले और अगले वारे टॉपिक में हम क्या बाते करता हैंगे सुब्रा जी से में चल पाता हूं डॉक्र सुब्रा जी हां थैंक यू मैं जो है पांडी जी सुन रही थी बड़े ध्यान से और शुबास जी से मैं एक लिंक निकाली हूं यह जो प्लेजर की बात हो रही है प च्छेश को स्च्रेश करें यह होता है उन देश्टी थिंकिंग तर से घाले को आप देखेंगे पॉसिटिव थिंकिंगे फिस्टीव थिंगिंगे पॉसिटीव इमोशिण और पॉसिटीव इमोशिटीव इनेबल इंचर थेशन जैब हम लोग निकाल के आते हैं पांडी आपने थर्ज़े रख आपने थर्ज़े को अगर यहीं लिंक को लेकर लोग डिसकॉशन शुरू करें को एक कंटिनियूम हो सकता है और फिंग पॉइंट इस पॉजिटिव थिंक तो कि जो भी वो लोग मनुविगानिक बैठ रहे हैं पॉजिटिव थिंकिंग जॉब स्ट्रेस होने के बाद भाद में बहुत समय जॉब स्ट्रेस लेकर पुलिस अपर सब्सक्रेस लेकर घर आता ह तो आप जो है अगर इस लिंक को पकड़ने पांडी जी पॉजिटिव थिंकिंग इनेबल स्ट्रेस प्रोब्लम सोलविग अफ दे इन्डिविजिग और यह मैं इंदूट करें हूं कि यहां पे जो पैरेंस हैं वो पहले अपने को कॉंसलिंग करें से अपने को समझें अप सब्सक्राइब करें हम अपने अपने आपको और सब्सक्राइब करते हैं कि मुझे सब कुछ पता है मैं सब कुछ जानता हूं और अनायाशी हम सामने वाले को इस्ट्रस दे आते हैं और वह बयांद नहीं करता कि इस्ट्रस कुछ नहीं है केवल अपनी भावनाओं को दवाग के रखतेना भी इस्ट्रस होता है आने वाले समय में हम इसके शिम्टम के पारे बात करेंगे मैं करता हूं कि हमारे साथ गुरुवाद को जड़ेंगे और अपने दोखों को इसमें अधिक रदिक संख्या में जोड़ेंगे ओंशिशन है कोई चार्जिस नहीं है और बहुत अंदवी लोग का मादर्शन और उनका नॉलेज हमारे पास में आएगा कि जो प्रेशर समझते हैं मैं लोग कैंसर समझते हैं पर यह मानने को तयार नहीं होते कि इस्ट्रस में वो यहीं बोलता कि मेरे को बहुत प्रेशा रहा है कि कोई नहीं बोलता कि मैं आज इस्ट्रस को समझना होगा विलहाल सुवाज जी इससे पहले साथ मेरा मानना है कि हमें प्रेशर टेंशन और इस्ट्रस को समझना और इस्ट्रस समझने आएगा तब कि मैं आगे माइंड सब कॉंसेस माइंड ब्रेंड बाड़ी और इन तब बात करेंगे जब यह समझ में आ जाएगी तब हम सोल्क्योर चलेंगे तब अत्मिक्ता को विज्ञान के साथ जोड़ेंगे तब कहीं जाकर कि लोगों का लिविग स्टाइल जो है वो सुखरे लिए आज की कंडिशन दो साव ऐसी हो गई है कि वर्किंग से निकलता है रास्ते में सर्व मुबाइल को ऐसा दबाए हुए बात करते हुए आज कि समय है घर पमचा पिर लग गए और आज की कंडिशन ऐसी है कि पती-पत्री भी अपने घर में बच्चों से और अपने पत प्रेशर होगा इस्ट्रस में और आपको तम मालूम चलता कि मेरा इस्ट्रस लेवल पढ़ गया है जब आपके शरीर के किसी घंगों में बीमारी प्रैल जाती है और बहुत सारी बीमारिया ऐसा सब बहुत वग्यानिक कहते हैं कि 80% diseases जो हमारे यहां हो रही है वो साइको सोमेटिक है अर्था हमारे सोचने की प्रविंद्धी के कारण बीमारी पहला हो रही है तो सोच को बदलने के लिए इस शुक्तम करने के लिए दूरे रहेंगे सुद्धियों को समझ सकते हैं वह चीज़े यहां पर बताई जाएगी मैं अक्सर कहता हूं कि यह प्रेटफॉर्म हमने इसमें तयार किया है कि वह बातें जो सारी हस्तिया यहां आएंगी जो आपको जीने का तरीका बटाएगी कि आप अपने माइंड को कैसे मेलेज कर सकते हैं और तना और पुर्ण जिंदिगी से दूर कैसे जा सकते हैं आप अप लोग से अनमती चाहूंगा आप लोग अपने विस्तम समय में समय निकाना आपका बहुत-बहुत अभार ड़क्टर गंबिर सिंगी आप अपनी विस्त घृतिया जी चिरा और प्रिकशिक अनम नहीं आये तक लेक्टी अनम स्टेखा अनमिका लिखी वीवो के नाम से भी कोई ताथे बहुत-विरेटे तो मैं सभी को नहीं देन से अब आज़ए टाहूं कऊ